प्यारे बच्चों, आज मैं आप लोगों को Class 10 Sparsh का पाठ कबीर, इसका मैं फुल एक्सप्लेनेशन करने जा रही हूँ। और इससे पहले बच्चों मैं Class 9, Class 10 Kritika, Kshitij, Sparsh, Sanchayan, इसका मैं सारा वीडियो बना चुकी हूँ, फुल एक्सप्लेनेशन, समरी और क्वेश्चन आंसर। तो उन सबको देखने के लिए आप ऊपर दिए गए आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं, या नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं, या प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। और बच्चों, आप मुझे इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो पाठ शुरू करते हैं कबीर। तो कबीर के बारे में हम लोग जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। देखिए, इस पाठ में हजारी प्रसाद द्विवेदी जी कबीर के बारे में क्या लिखे हैं कि सिर से पैर तक मस्त मौला, स्वभाव से फक्कर, आदत से अक्खर, भक्त के सामने निरीह वेशधारी, दिल से साफ, दिमाग से दुरुस्त, जन्म से अस्पृश्य, कर्म से वंदनीय, ऐसे थे कबीर। यानी कबीर दास जी के बारे में बता रहे हैं कि कबीर दास जी का स्वभाव जो है वह ऐसा निर्मल था, स्वच्छ था कि जैसा वो बोलते थे वैसा वो करते भी थे। जाति पाति, ऊंच नीच, छुआछूत की भावना पर करारी चोट करते थे और समाज को हमेशा जगाने का, सही दिशा देने का प्रयत्न करते थे। तो कबीर दास जी जो है, जो भी इस पाठ में उनका आप जो सम, इसमें जो भी इनका साखी है उसको पढ़िएगा तो कबीरदास जी जो भी बोलते थे, ईश्वर के लिए जो भी बोलते थे, समाज को सुधारने के लिए जो भी बोलते थे, उसी का इसमें वर्णन किया गया है। बहुत ही सुंदर इसमें दिया गया है। एक एक आप लाइन समझेंगे तो बहुत ही इसमें समझदारी की बात कही गई है। तो देखिए, कबीरदास जी का जन्म कब हुआ था? कबीरदास जी का जन्म तेरह सौ अंठानवे ईस्वी में काशी में हुआ था। कबीर की सभी रचनाएं कबीर ग्रंथावली में संकलित है। कबीर ने स्वयं कुछ नहीं लिखा, न लिखने का उद्देश्य था। उनकी वाणी, यानी वो जो भी बोलते थे तो वही वाणी जो है लोग उसको नोट करते थे और वही जो है साखी के रूप में प्रकट किया गया है, लिखा गया है। तो पाठ शुरू करते हैं। देखिए, पहला पैराग्राफ में क्या है, ऐसी वाणी बोलिए मन का आपा खोए, अपना तन शीतल करे औरन को सुख होए। पहला पैराग्राफ में यानी पहला साखी है उनका कि कबीरदास जी कहते हैं कि हे लोगों, तुम अपने मन में जो तुम्हारा अहंकार भरा हुआ है उस अहंकार को दूर करो और ऐसी वाणी बोलिए मन का आपा खोए। आपा का मतलब अहंकार, तो कह रहे हैं कबीरदास जी कि मनुष्य को ऐसी वाणी बोलना चाहिए, ऐसी बातचीत किसी से करना चाहिए कि दूसरे सुनने वाले का जो है उसका भी मन शीतल हो और खुद जो बोलते हैं उसका भी क्या होगा, सबसे पहले तो उसका ही मन शीतल होगा और दूसरा जो है सुनने वाला का भी मन शांत होगा, शीतल होगा। तो मनुष्य को इस तरह की वाणी बोलना चाहिए। अपना तन शीतल करे और उनको सुख होए, यानी अपना मन भी प्रसन्न हो, शीतल हो और दूसरे को भी सुख मिले, ऐसी वाणी हमेशा मनुष्य को बोलना चाहिए। यानी कबीरदास जी कहने का यह कोशिश किए हैं कि मनुष्य को कभी भी क्रोध में नहीं आना चाहिए, अहंकार में नहीं आना चाहिए। किसी से अगर बात करें आप तो प्रेम से बात करें और हमेशा जो है अपने अंदर जो अहंकार है उस अहंकार से दूर ही रहने का प्रयत्न करना चाहिए। तो देखिए पहला पैराग्राफ यह था और दूसरे में देखिए, कस्तूरी कुंडली बसै मृग ढूंढे बन माही, ऐसी घटी घटी राम है दुनिया देखे नाही। कस्तूरी क्या होता है, एक सुगंधित पदार्थ जो मृग की जो हिरन है उसके नाभि में रहता है। कुंडली मतलब नाभि। तो यहाँ कबीरदास जी कह रहे हैं कि कस्तूरी कुंडली बसै मृग ढूंढे बनमाही, कस्तूरी जो होता है वह मृग के नाभि में होता है, यानी मृग का जो नाभि होता है उसमें एक तरह का सुगंध होता है और बहुत ही अच्छा सुगंध होता है। हिरन को वह सुगंध बहुत ही अच्छा लगता है और हिरन यह नहीं जान पाता है कि उसके नाभि में ही वह सुगंध है। वह क्या करता है, उस सुगंध को <clears throat> प्राप्त करने के लिए, उस सुगंध को पाने के लिए वन वन दौड़ते फिरता है, मतलब जंगल जंगल भटकते फिरता है कि वह सुगंध कैसे उसे प्राप्त हो। तो कबीरदास जी कह रहे हैं कि कस्तूरी कुंडली बसे मृग ढूंढे मन वनवाही। तो वन मतलब जंगल जंगल जो है मृग ढूंढते फिरता है। ऐसी घटी घटी राम है दुनिया देखे नाही। तो कबीरदास जी कह रहे हैं कि ईश्वर जो है हर मनुष्य के घट घट में विराजमान है, मतलब हृदय में ही ईश्वर का निवास स्थान है। लेकिन मनुष्य क्या करते हैं, दुनिया में खोजते फिरते हैं, मंदिर मस्जिद गुरुद्वारे में ईश्वर को ढूंढते फिरते हैं, लेकिन मनुष्य के हृदय में ही ईश्वर है, उसको प्राप्त करने का कोशिश करना चाहिए। लेकिन आज के समय में मनुष्य क्या कर रहा है, मंदिर मस्जिद गुरुद्वारे में ईश्वर को ढूंढ रहा ढूंढ रहा है और अपने शरीर के भीतर में ही जो वह राम है, परम सत्ता है, जो ईश्वर है, उसको प्राप्त करने का कोशिश नहीं कर रहा है। यही कबीरदास जी कहना चाहते हैं अपने दूसरे दोहे में, मतलब साखी में। अब देखिए देखिए तीसरे साखी में कबीरदास जी क्या कहना चाह रहे हैं। जब मैं था तब हरि नहीं, अब हरि है मैं नाही, सब अंधियारा मिट गया जब दीपक देखा माही। मतलब कबीरदास जी क्या कह रहे हैं, मैं का मतलब अहंकार और हरि का मतलब ईश्वर। तो कबीरदास जी कहते हैं जब हमारे अंदर मेरे अंदर क्या था? अहंकार था। मतलब मैं मतलब अहंकार, जैसे कोई बात होता है ना, अगर कोई काम अगर करते हैं तो हम अक्सर लोग क्या कहते हैं, मैंने यह काम किया है, मैं किया है, तो अहंकार भरा होता है। तो कबीरदास जी कहते हैं कि जब मैं था तब हरि नहीं, जब मेरे अंदर मैं था, मैं की भावना से मैं ग्रसित था, जब मेरे अंदर अहंकार की भावना थी तो हरि मेरे से दूर था। क्योंकि हरि की प्राप्ति कैसे होती है? अहंकार जब हृदय में नहीं रहेगा, जब प्रेम की भावना होगी, जब मेरा मन स्वच्छ होगा, निर्मल होगा, तभी ईश्वर की प्राप्ति हो सकती है। जैसे कि आप सबरी माता को जानते होंगे, सबरी माता को उनके जो गुरु हैं उनको कह दिए थे कि राम एक दिन तुमको दर्शन देंगे। तो सबरी माता जो है रोज़ फूल का जो है फूल सजाती थी, अपने कुटिया में फूल लाती थी सुबह सुबह उठकर और सजाती थी कि हो न हो कि आज राम आ जाएं, आज भगवान राम हमको दर्शन दें। यह एक दिन नहीं करती थी, प्रत्येक दिन करती थी। यह उनका नियम बन गया था। उनके हृदय में ऐसा प्रेम था, अगर हम लोग एक काम एक दिन अगर ईश्वर नहीं आएंगे या कोई कह देंगे कि एक गेस्ट आने वाले हैं, घर को सजा कर रखे, तो हम लोग एक दिन में उब जाते हैं कि नहीं आएंगे तो अब दूसरे दिन मुझे नहीं करना है। लेकिन सबरी माँ हारती नहीं थी। सबरी माँ डेली फूल सजाती थी और डेली जो है ईश्वर राम की प्रतीक्षा में रहती थी। तो क्या हुआ, उनका मन जो है शीतल था, निर्मल था, स्वच्छ था, इसीलिए भगवान राम दर्शन दिए। उनके अंदर अहंकार नहीं था। तो इसीलिए मैं आपको एग्जाम्पल देकर समझाना चाह रही हूँ कि अहंकार सबरी माँ के अंदर था ही नहीं, तभी तो ईश्वर दर्शन दिए। अगर उनके अंदर अहंकार रहता तो कभी भी भगवान राम उनको दर्शन नहीं देते। तो इसमें कबीरदास जी इसी बात को मनुष्य को समझाने का कोशिश कर रहे हैं, कह रहे हैं कि जब मैं था तब हरि नहीं, जब मेरे अंदर अहंकार था या किसी भी व्यक्ति के अंदर जब अहंकार रहेगा तब ईश्वर की प्राप्ति नहीं हो सकती है। अब हरि है मैं नहीं। कबीरदास जी कह रहे हैं कि अब हरि हैं, अब हरि की प्राप्ति यानी ईश्वर की प्राप्ति मुझे हो, हो गया है और मैं नहीं। मेरे अंदर जो अहंकार था, मैं की भावना से मैं ग्रसित रहता था, अहंकार से मैं ग्रसित रहता था, आज मेरे अंदर से वह अहंकार मिट गया है, तभी मुझे ईश्वर की प्राप्ति हुई है। सब अंधियारा मिट गया जब दीपक देखा माही। तो कबीरदास जी कह रहे हैं कि जब दीपक मतलब दिया और माही मतलब अंदर, तो कबीरदास जी कह रहे हैं कि मेरे अंदर जो भी अंधकार था, अंधकार का मतलब जो हमारे मन में लोभ, मोह, क्रोध, अहंकार से मैं ग्रसित रहता था, मेरे अंदर जो छल कपट से भरा हुआ शरीर था, जब मैं ईश्वर का दर्शन कर लिया तो क्या हुआ? जब दीपक देखा माही, जब मेरे, जब मैं अपने घट में ही ईश्वर का प्रकाश देखा तो मेरे अंदर जो भी अंधियारा था वह सारा अंधियारा क्या हुआ? सारा अंधकार मिट गया। मेरे अंदर से जो भी दुर्गुण था, जो भी मेरे अंदर कुभावना था, वह सारा का सारा मिट गया। जब ईश्वर का प्रकाश मैं घट में ही देखा, अपने भीतर ही देखा। तो मनुष्य को यह समझाने का कोशिश कर रहे हैं कबीरदास जी कि घट में ही ईश्वर है, आप बाहर उसको खोजने का तलाश करेंगे तो वह कभी भी आपको नहीं मिल सकता है। अब देखिए आगे चौथा पैराग्राफ में कबीरदास जी क्या कह रहे हैं। सुखिया सब संसार है, खाए अरु सोवे, दुखिया दास कबीर है, जागे अरु रोवे। तो कबीरदास जी कहते हैं कि संसार के सब लोग खा रहे हैं, पी रहे हैं और मौज से सोए हुए हैं, वे सब इसी सुखी, इसी में सुखी हैं। मतलब सुखिया सब संसार है। संसार के लोग क्या कर रहे हैं, अपने आप को सुखी समझ रहे हैं और खा रहे हैं और सो रहे हैं। परंतु मैं प्रभु का दास, दुखिया दास कबीर है, जागे अरु रोवे। लेकिन कबीरदास जी कह रहे कह रहे हैं कि मैं प्रभु का दास कबीर उस प्रभु की प्रति जग गया हूँ, उनके वियोग में दिन रात रो रहा हूँ, इसलिए बहुत दुखी हूँ। मतलब कबीरदास जी कह रहे हैं कि दुखिया दास कबीर है, कबीरदास जी दुखी हैं और जागे अरु रोवे, ईश्वर के लिए हमेशा जग रहे हैं, साधना कर रहे हैं और रो रहे हैं, उनकी प्राप्ति के लिए हमेशा जो है सजग रहते हैं। लेकिन संसार के लोग क्या कर रहे हैं, खा रहे हैं, सो रहे हैं। ऐसा जो है इस पैराग्राफ में कबीरदास जी कहना चाहते हैं। आगे देखिए पांचवा पैराग्राफ में क्या कह रहे हैं। विरह भुवंगम तन बसै, मंत्र न लागे कोई, राम वियोगी ना जीवे, जीवे तो बौरा होई। कबीरदास जी कहते हैं कि जिसके शरीर में विरह रूपी सांप घर कर जाता है उसके बचने का कोई उपाय नहीं लगता है। मंत्र मंत्र लगे ना कोई, मतलब कोई भी उपाय तरीका नहीं होता है। राम वियोगी ना जीवे, जीवे तो बौरा होई। यानी कबीरदास जी कह रहे हैं कि राम के वियोग में घुलने वाला प्राणी जो होता है वह दिन रात राम के लिए ही तड़पते रहता है, राम की याद में ही रहता है। यदि वह जीता भी है तो लोग उसको क्या कहता है, पागल कहता है, पागल हो जाता है। और आशा यह है कि राम के प्रेम में पागल प्राणी सांसारिक मोह माया को बिल्कुल क्या करते हैं, त्याग देते हैं। यदि वह इस संसार में जीता भी है तो वैराग्य के कारण लोग क्या कहते हैं कि पागल हो गया है। तो राम विरह भुवंगम तन बसै, यानी जिसको ईश्वर के लिए विरह, जिसको ईश्वर के की याद आ जाती है, ईश्वर के लिए जिसके दिल में तड़प होती है, उसको कोई भी उपाय कर लीजिए, वह उस उपाय से विरह नहीं उनका कभी भी दूर हो सकता है। और राम वियोगी न जीवे जीवे तो बौरा हुई। अब आगे देखिए छठा पैराग्राफ में क्या कहते हैं, निंदक नेरा राखिए आंगन कुटी बंधाए, बिन सावन पानी बिना निर्मल करे सुभाए। निंदक किसको कहा गया है? निंदा करने वाला। और नेरा का मतलब है पास, और आंगन, आंगनी का मतलब आंगन में। तो कबीरदास जी कह रहे हैं कि अपने निंदक को सदा अपने समीप रखना चाहिए, पास रखना चाहिए। हो सके तो अपने घर के आंगन में उसके लिए एक कुटी बना दीजिए, एक झोपड़ी बना देना चाहिए। बिन सावन पानी बिना निर्मल करे सुबह। वह निंदक क्या करता है, बिना साबुन और पानी का आपके स्वभाव को स्वच्छ कर देता है। आशा यह है कि निंदकों की निंदा भरी बातें सुनकर हमें आत्म सुधार करने का मौका मिलता है। मान लीजिए अगर हम कोई गलती कर रहे हैं और उस गलती को अगर कोई निंदक आकर के, मान लो कि कोई निंदक जो है हमारी बुराई कर रहे हैं कि फलाना जो है ऐसा काम उसको नहीं करना चाहिए, गलत काम अगर हम कर रहे हैं, अगर कोई बुराई करते हैं तो हमारे अंदर में जो भी अगर गलत हम कर रहे हैं तो हमें आत्म सुधार करने का मौका मिल जाता है। इसीलिए निंदक को कबीरदास जी कह रहे हैं कि हमेशा पास रखना चाहिए, ताकि अगर हमारे अंदर कोई दुर्गुण की भावना आ जाती है, ऐसा नहीं है कि हम लोग हमेशा अच्छा ही सोचते रहते हैं, कभी-कभी किसी के लिए गलत भी हमारे मन में मन में विचार आ जाता है, या किसी के प्रति हम बुराई कर देते हैं, या कोई गलती हमसे हो जाती है, तो क्या होता है, कोई अगर निंदक आ करके हमें यह कहते हैं कि आपके बारे में ऐसा बोला जा रहा है कि आप गलत काम कर रहे हैं, तो क्या होगा, हमें सुधरने का मौका मिल मिल जाएगा। अगर मान लीजिए हमारा कोई अच्छा ही अच्छाई हमेशा बोलते रहे तो क्या होगा, गल बड़ा से बड़ा गलत हम काम कर सकते हैं, कर देंगे, लेकिन क्या होगा, उससे भारी नुकसान भी हो सकता है। इसीलिए कबीरदास जी कहते हैं कि निंदक को हमेशा अपने पास रखना चाहिए, समीप रखना चाहिए, ताकि आपको आगे सुधार करने का मौका भी मिल सकता है। सातवां पैराग्राफ में है, पोथी पढ़ी पढ़ी जग मुआ पंडित भया न कोई, एके आसिर पीव का पढ़े सो पंडित होए। कबीरदास जी कहते हैं कि यह संसार पोथी पढ़ पढ़ के थक गया, लेकिन कोई भी ज्ञानी नहीं बन सका। पंडित भयानक कोई मतलब कोई भी ज्ञानी नहीं बन सका। एके आस, आसिर पीव का पढ़े सो पंडित होए। परंतु मनुष्य का एक प्रियतम अर्थात ब्रह्म का एक भी अक्षर पढ़ लेता है तो वह सच्चा ज्ञानी बन जाता है।
यही इस पैराग्राफ में कहा गया है। आगे देखिए आठवां पैराग्राफ में कबीरदास जी क्या कहते हैं, हम घर जालिया आप ना लिया मुरारा हाथ, अब घर जालो तास काजे चले हमारे साथ। कबीरदास जी कह रहे हैं कि जालिया का मतलब है जलाया, मुरारा का मतलब है जलती हुई लकड़ी। तो कबीरदास जी कहते हैं कि मैंने विरह और भक्ति से जलती हुई मसाल हाथ में लेकर अपने घर को जला डाला। यानी हमारे अंदर जो भी दुर्गुण था, कुविचार था, कुभावनाएं थी, जो गलत विचार हमारे मन में पनप रहे थे, तो हमने क्या किया, उसको जला डाला। आशा यह है कि मैंने भक्ति से विह्वल होकर सांसारिक वासनाएं, जो भी गलत वासनाएं मेरे मन में था, जब हमारे अंदर परमात्मा का हमने साक्षात्कार किया, जब उनका दर्शन किया, तो क्या हुआ, हमारे अंदर जो भी कुभावनाएं थी वह सारा का सारा नष्ट हो गया। अब जो भी भक्त मेरे साथ भक्ति के मार्ग पर चलने को तैयार हो, मैं उसका भी घर जला डालूंगा, अर्थात उसके मन से भी संसार के प्रति विरक्ति जगा दूंगा। मतलब उसके अंदर जो भी कुभावनाएं हैं उसे नष्ट करना पड़ेगा। अब घर जालो तासिका जो चले हमारे साथ। कबीरदास जी कह रहे हैं जो हमारे साथ, जो प्रभु के रास्ते में चलने वाला व्यक्ति है, जो प्रभु की प्राप्ति करना चाहता है, उसको भी उसके अंदर जो भी भाव कुभावनाएं हैं, जो गलत विचार है, वह गलत विचार को नष्ट करना उसको पड़ेगा। वही व्यक्ति हमारे साथ चल सकता है। तो यही था बच्चों पाठ, आठवां पैराग्राफ आप समझ गए। पूरा पैराग्राफ को अच्छी तरह से एग्जाम के लिए तैयार कर लीजिएगा। और बच्चों आप मेरे चैनल devz nagri को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और सब्सक्राइब के बगल में बेल आइकन बटन है उसे क्लिक कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा कि आपको यह पाठ कैसा लगा। नए पाठ के साथ फिर मैं मिलूंगी बच्चों। धन्यवाद।